Hi guys, welcome और welcome back to my channel. I am Diya. Video ना थोड़ा रैंडम होने वाला है, तो if you don't know तो मैं बस लास्ट मंथ ही Uzbekistan घूम के आई हूँ। मैंने ऑलरेडी Uzbekistan travel vlog मेरे चैनल में स्टार्ट कर दिया है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, वहाँ से आप चेक कर सकते हो। अगर आपको Uzbekistan Visa कैसे करना है वो भी जानना है, it's a very simple process, वो भी एक वीडियो में मैंने मेंशन कर दिया है। एंड Uzbekistan का BUDGET, Itinerary, ये सब भी वीडियो होगा, आप सब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स से चेक कर सकते हो। एंड ये वीडियो जैसे मैंने बताया थोड़ा रैंडम है, तो Uzbekistan से मैंने कुछ कुछ शॉपिंग किया है, ज़्यादा शॉपिंग नहीं किया है, like mostly like souvenirs and ये सब भी ख़रीदा है। तो मैं गई थी, मैं, मम्मी और भाई तीनों मिलके, तो हम तीनों ने ही ऑब्वियसली थोड़ा थोड़ा शॉपिंग किया है। तो इस वीडियो में मैं बस वही बस दिखा रही हूँ कि what all things I have bought. Uzbekistan के बारे में अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है आप कमेंट में बता सकते हो। मेरा इंस्टाग्राम भी होगा with the same name wander with Diya, आप वहाँ पर भी कनेक्ट कर सकते हो। एंड Uzbekistan व्लॉग के बारे में अगर कोई भी टॉपिक अगर आप सजेस्ट कर सकते हो वीडियो बनाने के लिए, do let me know in the comment as well. But yes, that's the video about just what all things I have bought from Uzbekistan, and let's go.
पहला चीज़ है fruits and dry fruits. Specially dry fruits तो वहाँ पे बहुत सस्ते में मिलता है, सो I would recommend वहाँ से लेके आने के लिए। मैं फिल्म करना भूल गई थी, लेकिन वहाँ पे सोएब बाज़ार जो Samarkand में है, नहीं तो चोरसू बाज़ार Tashkent से आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट है ये एक नॉर्मल बैग हम दादी के लिए लेके आना था, तो this is it. I think ये हमने बुखारा से लिया था।
So this bag we got from Registan, and you can see like it is a small bag. They have mentioned that this is silk. I'm not sure if this is silk or not, but anyway, this is like a very smooth one and I really like the work. So let me show you. So first there is like a small chain right here, and then this is the chain. There is like enough space, and this is like a backpack thing. So yes, and this one is for 80,000. Sorry, this is for 90,000, but in another store we got it for 80,000. So like around like 80 to 90,000 som is this one.
Next है ये सैफरॉन। तो ये हमने चोरसू बाज़ार से लिया था। तो वहाँ पे हर जगह में ना चाय का डिफरेंट ऑप्शंस, this मसाला, गरम मसाले, ये सब मिलता है। नेक्स्ट ये है एक green tea. Green tea actually वहाँ पे काफ़ी अच्छा मिलता है, so you can get some green tea from there as well. एक डिपार्टमेंटल स्टोर से हमने लिया था, तो ये भी एक ग्रीन टी ही है। तो I think ये Tashkent में ही मैन्युफैक्चर्ड है। ये है चाइनीज़ ग्रीन टी, मतलब मेड इन चाइना वाला है। And this was really interesting. ये है फ्लेवर्ड टी। तो वहाँ पे उन लोगों ने सजेस्ट किया था कि लेने के लिए भी चोरसू बाज़ार से है। यहाँ पे छोटे छोटे ना यहाँ पे फ्लावर्स भी है, एंड ये एक्चुअली ऑलरेडी मेरे पेरेंट्स ने ट्राई कर लिया था, काफ़ी अच्छा है। And next is mountain tea. ये देख के ही कैसा लग रहा था, लाइक ये देख के it doesn't really look like tea. और यहाँ पे ना सिर्फ फ्रूट्स जैसा भी छोटा छोटा यहाँ पे है, बट ओवरऑल मैं टी नहीं पीती तो मैंने नहीं किया था, but they have tried. And ना वहाँ पे ये चोरसू बाज़ार Tashkent में है, बहुत सारे वहाँ पे चॉकलेट्स मिल जाते हैं। तो घर आने के लिए obviously you get some chocolates, so you can get it from there. यहाँ पे ना वेट करके होता है, तो आप डिफरेंट फ्लेवर्स का भी थोड़ा लाइक 200 ग्राम्स 100 ग्राम्स ऐसे करके एक साथ लेके आप ट्राई कर सकते हो। तो ये जो है ये ना हलवा है, ये आपको हर जगह ही मिल जाएगा, लाइक ताशकंद, बुखारा, समरकंद। ये काफ़ी अच्छा है, लाइक थोड़ा ना चीवी चॉकलेटी काइंड ऑफ है, लेकिन ज़्यादा मीठा भी नहीं है, गिफ्ट देने के लिए काफ़ी अच्छा है। और वहाँ पे मैंने कुछ चॉकलेट्स लिया है, तो ये नेस्ले का ही है, लेकिन इंडिया में मैंने तो कभी देखा नहीं था ये अवेलेबल है कि नहीं, सो मैंने ये लिया था। उसके साथ एक डार्क चॉकलेट 70% डार्क चॉकलेट वाला भी एक था। एंड नेक्स्ट ये जो है ना, ये रशियन चॉकलेट है, मेड इन रशिया है। एंड ये एक्चुअली सेम चॉकलेट अजरबैजान में भी मिलता है, तो वहाँ से भी लिया था। सो ये भी एक्चुअली काफ़ी अच्छा रहता है खाने में। एंड हमने वो जो चॉकलेट जो दुकान था वहाँ से हमने ये पैकेट करके I think 100 या 200 200 करके हमने लिया था, दो डिफरेंट चॉकलेट्स। ये काफ़ी अच्छा है खाने में, एंड प्लस बार्गेनिंग आपको करना होगा, just remember that, but the taste actually was good. और नेक्स्ट ना Uzbekistan से एक चीज़ ले सकते हो, वहाँ पे सेरामिक का बहुत अच्छा मिलता है, लाइक शो पीस जो रहता है, कप प्लेट बहुत अच्छा मिलता है। लेकिन हमारा जो इंटरनल फ्लाइट था डोमेस्टिक इंडिया में वो 15 kg था, तो इसीलिए हम कुछ ला नहीं पाए वहाँ से, but you can definitely buy some. हमने बस मैग्नेट लिया था, तो ये मैग्नेट मैंने खीवा से लिया था। तो हर जगह पे ना different different type of magnets मिलते हैं, तो जहाँ पे जो पसंद आए वो थोड़ा बार्गेनिंग करके ले लेना। ये समरकंद से लिया था, I think 10,000 सोम था इसका प्राइस। ये I think मेरा फेवरेट है। तो यहाँ पे प्लॉफ जो है ना, पुलाव, तो उसका ये मैग्नेट काइंड ऑफ है। ये I think हमने स्टार्टिंग में लिया था ताशकंद में आमिर तिमूर म्यूज़ियम से। तो जस्ट अ सजेशन, स्टार्टिंग में ही मत लेना, तो बेटर ना चोरसू बाज़ार वो सब में ज़्यादा अच्छा मिलता है magnet. And plus like Bukhara में, समरकंद में भी अच्छा मिलता है। तो जैसे ये हमने चोरसू बाज़ार से लिया था मैग्नेट, तो फ्रेंड्स को या फिर थोड़े लाइक रिलेटिव्स को देने के लिए कुछ मैग्नेट्स चाहिए थे। और एक साथ ना अगर आप ज़्यादा कल के ले रहे हो ऑब्वियसली डिस्काउंट भी ज़्यादा दे देते हैं वो लोग। तो this actually we got from Chorsu Bazaar in Tashkent. और ये वाला जो मैग्नेट है ये भी काफ़ी अच्छा है, I think ये और भी ज़्यादा बेटर है। तो ये हमने बुखारा से लिया था, ये काफ़ी कम में हमें मिल गया था, I think 7,000 या 8,000 सोम में मिला था, क्योंकि हमने ऑलमोस्ट 20-25 हमने ख़रीदा था। तो मम्मी को भी कुछ फ्रेंड्स को देने थे, तो वो सब मिला के। And these are like some more magnets from Khiva. मुझे एग्जैक्ट प्राइसेस नहीं याद है, but if you are interested in knowing any of the prices comment में पूछ सकते हो, I will try to give the price list. ये भी एक मैग्नेट है। एंड लास्ट ये जो तीन है ये शोपीस काइंड ऑफ है, लेकिन बहुत ही क्यूट सा था। ये I think हमने समरकंद में लिया था। तो रेगिस्तान स्क्वायर में ना बहुत सारे दुकान है, तो वहाँ से आप अच्छे से शॉपिंग कर सकते हो।
These are some of the magnets. Bukhara, this is around 30,000. These two, like this you will get in Samarkand, Bukhara. And these two are like seeds, flower seed. We got it from one shop in Siyob Bazaar in Samarkand, and this was 5,000 som each. This small set of like showpiece basically from Registan Square in Samarkand. So this was 20,000 each, and this is how it looks like.
एंड फाइनली अगर आपको ड्रेसेस ख़रीदना है तो रेगिस्तान स्क्वायर में या फिर Samarkand में ना काफ़ी अच्छे प्राइस में आपको मिल जाएगा। चोरसू बाज़ार में भी मिलता है वैसे। तो मैंने ये कोट सेट टाइप एक ख़रीदा था और मम्मी ने एक लॉन्ग ड्रेस मतलब अबाया जो बोलते हैं वो हमने लिया था। एंड ओवरऑल एक quality was good.
And Uzbekistan ना काफ़ी अफोर्डेबल जगह है, लेकिन एक चीज़ आपको ध्यान रखना होगा कि आपको बहुत बार्गेनिंग करना होता है। लेकिन आप ऑलरेडी अगर इंडिया में बार्गेनिंग करते हो तो it's like very similar, obviously वहाँ पे भी बार्गेनिंग करना होगा। वहाँ पे मोस्ट प्रोबेबली शायद इंग्लिश लोग नहीं बोल पाएंगे। लाइक ताशकंद जो है, जो कैपिटल सिटी है, वहाँ पे फिर भी लोग बोल लेते हैं, लेकिन छोटे मोटे शहर में जैसे लाइक खीवा या फिर बुखारा, वहाँ पे मोस्टली इंग्लिश नहीं बोलते हैं। इशारे से या फिर आपका जो प्राइस है वो कैलकुलेटर में शो कर देते हैं। लाइक फॉर एग्जांपल अगर कोई मैग्नेट आपको पसंद है तो आप इशारा से दिखाते हो, तो आप इशारा से दिखाना होगा कि like how much is this magnet, तो वो लोग अपने फ़ोन में या फिर कैलकुलेटर में दिखा लाइक टाइप करके दिखाते हैं कि सी लाइक 30,000। अगर आपको वो 10,000 में खरीदना है तो वो फ़ोन में आप फिर से वो चेंज करके 10,000 लिख के ऐसे करके बार्गेन करना होता है if they don't know English. And और एक चीज़ है कि वहाँ पे ना उज़्बेक लैंग्वेज और हिंदी या फिर उर्दू लैंग्वेज में ना काफ़ी सिमिलैरिटीज़ है, तो काफ़ी वर्ड्स सेम है। तो अगर आप किसी से बार्गेन कर रहे हो जिसे एकदम भी इंग्लिश नहीं आता है तो I would suggest English में मत बात करना, like try to speak in Hindi, शायद कुछ वर्ड सिमिलर मिल जाएगा। But anyway, like the people there are very warm and very friendly and they actually really love Indians as well. तो काफ़ी सारे सेल्फी लेने के लिए भी bet get ready. That's it about the video. बताना कमेंट में कैसा लगा, कुछ पसंद आया कि नहीं। मुझे तो वैसे काफ़ी पसंद आया है what all things I have bought from Uzbekistan. And Uzbekistan का बहुत सारा व्लॉग्स मैं अभी एडिट कर रही हूँ, वो सब भी बहुत जल्दी ही लाइव होने वाला है मेरे चैनल में। And if you have any questions do let me know in the comments. And that's it guys for today. Bye, take care.